दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज के इस वीडियो में हमने हमारे फ़ोन के back home overview button ही हाइड कर दिए। मतलब बैक बटन पे डबल टैप करो फिर बैक जाओ, होम बटन पे डबल टैप करो फिर बैक होम जाओ, मतलब ये एक्शन हमें बार बार करना पड़ता है। मैं ये चाहता हूँ कि मैं स्वाइप अप करूँ होम जाऊँ, स्वाइप अप करूँ रिसेंट जाऊँ, मतलब रिसेंट ऐप पे स्वाइप अप करूँ बैक पहुँच जाऊँ, या फिर जो है होल्ड करूँ गूगल असिस्टेंट खुल जाए, स्वाइप अप करूँ ऐप ड्रॉअर खुल जाए। मतलब बस मुझे स्वाइप अप पर भी पर ही होम भी रखना है, बैक भी रखना है, ओवरव्यू भी रखना है, मतलब सारी चीज़ें। और मतलब स्वाइप अप करेंगे तो ही खुल जाएगी। तो किस तरह से जो है आपको ये करना है, आज की इस वीडियो में हमने बताने की कोशिश की है। जो लोग जानते हैं सिस्टम जेस्चर्स के बारे में, जी हाँ दोस्तों, सिस्टम जेस्चर जो हमें मिलते हैं Android में बाय डिफ़ॉल्ट, TalkBack के जेस्चर्स की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, सेटिंग में जाकर जो आपको फुल स्क्रीन जेस्चर्स जो मिलते हैं उसके बारे में जो लोग जानते हैं वो लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने back home overview button को हाइड करके जो सिस्टम जेस्चर्स मिलते हैं उससे आप अपना फ़ोन कैसे चला सकते हो TalkBack के साथ, तो वो बताने की कोशिश की है। TalkBack के जेस्चर इसमें मैंने यूज़ नहीं किए हैं, तो जो लोग जानना चाहते हैं वीडियो में आगे बने रहे। जो लोग पहले से ही जानते हैं इन जेस्चर्स के बारे में वो लोग वीडियो को स्किप कर सकते हैं। जो लोग जानना चाहते हैं वीडियो में आगे बने रहे। स्वाइप अप से ही, यानी कि दो फिंगर से स्वाइप अप कर से करके ही हम ओवरव्यू भी खोलेंगे, होम में भी जाएंगे, बैक भी करेंगे, मतलब सब स्वाइप अप से ही होगा। तो कैसे होगा ये वीडियो में आगे बने रहे। टेलीग्राम चैनल आप लोगों के लिए अवेलेबल है, आप सर्च करें टेलीग्राम में, आपके लिए जो भी वीडियोस अपलोड होती है उनकी लिंक वहां पर आ जाती है। तो टेलीग्राम में जाके सर्च करें tech assistant for blind और टेलीग्राम में जाके जुड़ जाइए। और हमारे WhatsApp और telegram group भी आपको चैनल के about page में जाना है, वहाँ पर जाके आप WhatsApp और telegram ग्रुप्स में भी जुड़ सकते हो। हमारे second channel special talent of blind को जाके सब्सक्राइब जरूर करें। मैं हूं आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ लेना। तो दोस्तों होम बैक ओवरव्यू बटन को हाइड करने के लिए हमें जो है सबसे पहले जाना पड़ेगा सेटिंग में। देखिए फिलहाल होम बैक ओवरव्यू बटन आ रहे हैं यहाँ पर,
Over home. Overview.
है ना, सारे बटन सारे हम लोग सेटिंग में चलेंगे,
Settings. Settings. Additional settings.
Additional setting में चलेंगे।
Additional settings. Back.
यहाँ पर हमें फुल स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा।
Languages and in region India. Button short notification. Quick Full screen region India. Full screen display.
Full screen display का ऑप्शन मिलेगा। ये रेडमी यूज़र्स जो जिस तरह से मैं जा रहा हूँ उस तरह से जा सकते हैं। सैमसंग यूज़र जो है सैमसंग के फ़ोन में सेटिंग में जाके डिस्प्ले में उनको ये ऑप्शन मिल जाएगा, है ना, फुल स्क्रीन वाला, और वहाँ पर बटन नेविगेशन का ऑप्शन मिलेगा।
Full display. Back.
ठीक है, सैमसंग यूज़र उस तरह से जा सकते हैं और मतलब जो रेडमी यूज़र है मेरे अकॉर्डिंग जाएंगे। यहाँ पर देखिए फुल स्क्रीन में आने के बाद
Full screen display. System nav. Checked. Buttons. Buttons.
Button है यहाँ पर, है ना, हम लोग यहाँ पर जेस्चर्स करेंगे,
Not checked. Full screen gestures. Full screen gesture.
gesture पे क्लिक करेंगे,
Learn gestures. Learn what gestures you can use. Not checked. Don't show again. Don't show again.
हम Just मतलब जो सारे जेस्चर है वो सारे लर्न करेंगे। यहाँ पर देखते हैं,
Not now. Learn.
Learn पे क्लिक करेंगे,
System UI. You can go to open. Go back. Back. Learn.
Learn पे क्लिक करेंगे फिर से एक बार।
System UI. Back.
अभी देखिए सारे जेस्चर में बताएगा किस तरह से हमें इसे यूज़ करना है। आगे देखते हैं, Go to home screen करने के लिए हमें क्या करना है,
Go to home screen. Swipe from the bottom quickly.
swipe from the bottom quickly. आपको दो फिंगर से बॉटम साइड से अप में स्वाइप करना है, है ना। देखिए स्वाइप करते हैं,
System UI. Back.
ये देखिए अब होम वाला हो गया।
Open recents.
अब यहाँ पर ओपन रिसेंट, अब ओपन रिसेंट करने के लिए फिर स्वाइप आपको क्या करना है,
Swipe from the bottom and pause.
Bottom से स्वाइप करना है और पॉज करना है, यानी कि रुक जाना है वहाँ पर। ठीक है, हम स्वाइप अप करेंगे और रुक जाएंगे।
System UI. Back. Go back.
ठीक है, अब ये बोल रहा है गो बैक, है ना। गो बैक के लिए आपको आपका जो बॉटम स्क्रीन है उसके राइट से लेफ्ट में स्वाइप करना है।
Back.
ठीक है, राइट से लेफ्ट में जो है स्वाइप करेंगे।
Full display. Checked. Full screen gestures.
ठीक है, तो ये ये जैसे आप परफॉर्म करोगे तो यहाँ पर आपको आपके जो सारे जेस्चर्स है वो आ जाएंगे।
Full display.
तो अब काफ़ी सिंपल है। हम लोग यहाँ पर देखिए अब होम स्क्रीन करेंगे, ये देखिए,
S10 launcher. Settings.
है ना, डायरेक्ट होम पर आ गए हम लोग। फिर किसी एप्लीकेशन में चलते हैं, नहीं पहले हम रिसेंट ऐप खोल लेते हैं, रिसेंट ऐप खोल के बताते हैं आपको।
Edge.
ये देखिए,
Gmail unlocked. Home. Ed. D U Keep notes. G forms. Gmail unlocked.
ये देखिए हमने अपना ओवरव्यू खोल दिया।
Overview.
तो इस तरह से जो है आप आ, सारे के सारे जो जेस्चर्स है वो यूज़ कर पाओगे रेडमी के फ़ोन में। अब हम सैमसंग के फ़ोन में देखेंगे,
S10 launcher. G forms.
Samsung के फ़ोन में देखेंगे, हमारे हाथ में सैमसंग का फ़ोन है।
Device unlocked. 5:48 a.m.
Accessibility volume set to 9. Analytics, 3 of 5. And 1 UI home. In studio, in pager. Email, automated dot.
अब ये सैमसंग का सैमसंग का फ़ोन है, ठीक है।
WhatsApp.
अब सैमसंग के फ़ोन में भी सेम वही चीज़ें हैं। सैमसंग के फ़ोन में थोड़ा सा बट बस डिफरेंस है। यहाँ पर आपको करना क्या है कि स्वाइप अप करना है सैमसंग के फ़ोन में। ये देखिए होम स्क्रीन आएगा, पहले हम कुछ खोल लेते हैं।
Telegram. WhatsApp. Telegram.
चलिए टेलीग्राम में खोल लेते हैं।
Telegram. Telegram. Out of pager.
यहाँ पे भी बॉटम से आपको होम करना है, मतलब स्वाइप अप करना है, bot
One UI home. Telegram. In pager.
है ना। होम स्क्रीन पर आ जाओगे। ओवरव्यू खोलना है तो बॉटम से स्वाइप अप करके होल्ड करना है।
One UI home. Telegram. In pager. App screen. Page 1 of 4.
ये देखिए, अगर स्वाइप अप करोगे बॉटम से और छोड़ दोगे तो आपका ऐप स्क्रीन खुलेगा,
Home screen. Page 1 of 3. Default page.
और अगर स्वाइप अप करके होल्ड करके रखोगे तो आपका गूगल असिस्टेंट खुल जाएगा। मतलब आपको स्वाइप करना नहीं है, सिर्फ उसी जगह पर होल्ड करना है तो गूगल असिस्टेंट खुल जाएगा,
One UI home. Telegram. And pager.
ठीक है। और अगर बैक करना हो तो बैक करने के लिए आपको बस किसी एप्लीकेशन को खोलते हैं। यहाँ पर हम लोग
Upstox. Telegram.
टेलीग्राम को खोलते हैं
Telegram. Telegram. Out of pager.
और बैक करने के लिए बॉटम राइट कॉर्नर से स्वाइप अप करना है।
One UI home.
ये देखिए, है ना, बॉटम राइट कॉर्नर से जो है हम लोग बैक आ गए, देखिए,
Telegram. And pager. Setting. Mess WhatsApp. And page.
है ना, होम स्क्रीन वापस बैक आ गया।
Settings.
और ओवरव्यू खोलने के लिए स्वाइप अप होल्ड करना है, ठीक है। ये रिसेंट आपका खुल गया है ना, ये रिसेंट ऐप आपका खुल जाएगा।
Recent apps.
तो ये काफ़ी ईजी है, देखिए रिसेंट ऐप खुल गया,
Telegram. Close all. Out of list.
Close all कर देते हैं,
Home screen. Page 1 of 3. Default page.
है ना। तो ये काफ़ी ईजी है। अब हमने ऑन करना आपको सैमसंग के रेडमी के फ़ोन में बताया था, ऑफ करना सैमसंग के फ़ोन में बताए बताएंगे ताकि सैमसंग और रेडमी दोनों को भी आ जाए यूज़ करना। तो सेटिंग में चलेंगे,
Settings. Set. Display.
डिस्प्ले में चलेंगे,
Display. Font size and style. Screen mode. Natural. Screen zoom. Sc- full screen. Full screen timeout. 10. Screen. Full screen apps. 12. Sh- screen. Edge panels. Off. Edge. Navigation bar. Manage the home. Back. And recent buttons or use gestures for more screen space. 17 of 24.
है ना, इसमें जाना है आपको,
Navigation bar. Navigation bar. Show button to hide keyboard. The gesture hints. Show where to. More options. Swipe gestures. Swipe up with two fingers from each area of the bottom of your phone to go back. Go to the home screen or view recent apps. You can also swipe up and hold with two fingers to use your device assistance app. 2 of 9.
है ना। ये वाला ऑप्शन आपको ऑन करना था तो मैंने पहले से ही ऑन कर रखा है, अब हम इसको ऑफ कर देंगे। तो ये काफ़ी सिंपल है।
Buttons.
यहाँ पे बटन्स वाले ऑप्शन पे हम लोग क्लिक कर देंगे तो ये बटन हमारे एक्टिव हो जाएंगे।
Checked.
देखिए अब हमारे बटन्स यहाँ पर आ गए हैं,
Home.
Out. Display. Home. Out of list. Back.
है ना, ये बटन यहाँ पर आ गया है। तो सैमसंग यूज़र इस तरह से ऑन ऑफ कर सकते हैं और रेडमी यूज़र्स भी इस तरह से जो है सारे के सारे जेस्चर्स यूज़ करते हैं। तो काफ़ी ईजी है, स्वाइप अप से आप होम जा सकते हो, स्वाइप अप एंड होल्ड से रिसेंट ऐप खोल सकते हो। अगर गूगल असिस्टेंट खोलना है तो बस आपको दो फिंगर से होल्ड करके रखना है बॉटम पर आपकी, है ना। और अगर बैक करना है रेडमी यूज़र्स तो बॉटम लेफ्ट या राइट कर सकते हैं, बॉटम से दो फिंगर से लेफ्ट या राइट करेंगे, है ना।
Apps.
और अगर
Start recording. Stop recording.
सैमसंग में अगर आपको बैक करना है तो बॉटम राइट से स्वाइप अप करना है, बैक हो जाएगा, ठीक है। तो आपको दोनों भी चीज़ें मैंने यहाँ पर बता दी है।
Sit. Stop recording.
उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी मज़ेदार भी है, शॉर्टकट भी है। back home overview पर जो है डबल टैप करने से अच्छा आप सीधे swipe up swipe up swipe up करो हर एक चीज़ के लिए। बस ये है कि अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग एक्शंस आपको परफॉर्म करने पड़ेंगे। तो फिर से एक बार ऑलरेडी बताता हूँ, दो फिंगर से स्वाइप अप करोगे बॉटम से होम आएगा, दो फिंगर से स्वाइप अप एंड होल्ड करोगे तो ओवरव्यू खुल जाएगा, और दो फिंगर आप जो एक ही जगह पर अगर मतलब बॉटम पे लगा के रखोगे आपका गूगल असिस्टेंट खुल जाएगा। और अगर आप सैमसंग यूज़र हो, दो फिंगर से राइट कॉर्नर से स्वाइप अप करोगे तो बैक होगा, और रेडमी यूज़र्स अगर हो तो स्वाइप राइट देन राइट या फिर स्वाइप लेफ्ट, है ना। आपको बॉटम में ही करना है, मिडिल में कहीं नहीं, बॉटम में, बॉटम में आपको राइट से लेफ्ट या लेफ्ट से राइट करोगे तो बैक आ पाओगे। तो ये रेडमी यूज़र और सैमसंग यूज़र है। बाकी स्टॉक Android में बिल्कुल सैमसंग के जैसे ही काम करेगा, जैसे सैमसंग में मैंने बताया है स्टॉक Android में भी इसी तरह से काम करेगा। बाकी सारे डिवाइसेस में रेडमी की तरह काम करेगा, जैसे वीवो, ओप्पो, ये रेडमी के जैसे काम करेगा और सैमसंग जो है स्टॉक Android के जैसे काम करेगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो ज़रूर वीडियो को सभी के साथ शेयर करें, लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर, कर दीजिएगा। काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग से वीडियोज़ आने वाले हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे कंसेप्ट आप लोगों के सोच रखे हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। सेकंड चैनल हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक रखी है, उसको भी जाके सब्सक्राइब करें। टेलीग्राम चैनल को भी जाके ज्वाइन करें, वहाँ पर रेगुलर बेसिस पे जो आप वीडियोस देखते हैं उनकी सारी एप्लीकेशन, अगर किसी एप्लीकेशन पर वीडियो बनती है तो उनकी एप्लीकेशन की लिंक वहाँ पर आपको रोज़ जो है टाइम पर मिल जाएगी। तो जाके टेलीग्राम चैनल को भी जाके सब्सक्राइब करें, सर्च करें टेलीग्राम में tech assistant for blind और उस चैनल को भी वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। हम मिलेंगे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।